तो क्लास अब हम सीखेंगे हमारे तीसरे सब टॉपिक के बारे में, जिसका नाम है कंज्यूमर्स। तो अभी तक हमने प्रोड्यूसर्स के बारे में सीखा। अब कंज्यूमर्स की अगर मैं बात करूँ तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो फूड को कंज्यूम करेंगे, यानी वो अपनी एनर्जी दूसरे ऑर्गेनिजम्स को खाकर ऑब्टेन करेंगे। या तो वो प्लांट्स को भी खा सकते हैं या वो एनिमल्स को भी खा सकते हैं। तो अगर मैं बात करूँ सबसे पहले हर्बीवोर्स के बारे में, ऐसे एनिमल्स या ऐसे कंज्यूमर जो सिर्फ प्रोड्यूसर्स या प्लांट्स को खाते हैं। फिर आते हैं कार्निवोर्स, ऐसे कंज्यूमर जो कि सिर्फ दूसरे कंज्यूमर्स को ही खाते हैं, यानी सिर्फ एनिमल्स को ही खाते हैं। और थर्ड कैटेगरी आती है ओमनीवोर्स की, ऐसे कंज्यूमर्स जो कि दूसरे कंज्यूमर को भी खा सकते हैं और प्रोड्यूसर्स को भी खा सकते हैं, यानी they can eat both plants and animals. इसके बाद मैं बात करूँ जो प्रोड्यूसर्स हैं उनको खाते हैं प्राइमरी कंज्यूमर, प्राइमरी को खाते हैं सेकेंडरी और सेकेंडरी को खाते हैं टर्शरी कंज्यूमर। तो हम बोल रहे हैं कि सारे एनिमल्स कहीं ना कहीं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली प्लांट्स पर डिपेंडेंट हैं अपने खाने के लिए, तो इसलिए हमने उन्हें बोला है कंज्यूमर्स या हीट्रोट्रॉफ्स। अगर हम एक एग्जाम्पल लें ग्रेजिंग फूड चेन का, तो जो ग्रास है डेफिनेटली प्रोड्यूसर है, ग्रास को खाती है गोट, वो हो गई हमारी प्राइमरी कंज्यूमर। और फिर फाइनली एक हर्बीवोर भी तो है वो, और इसके बाद जो मैन है वो खाता है गोट को, तो वो हो गया सेकेंडरी कंज्यूमर। हम बोल रहे हैं कि मोस्टली जितने भी प्राइमरी कंज्यूमर्स हैं वो सारे हर्बीवोर्स होते हैं, इंसेक्ट्स, बर्ड्स, मैमल्स। ये हो गए टेरेस्ट्रियल Ecosystem के एग्जाम्पल्स। और हम बात करें मोलस्क की, ये हो गया एक्वेटिक Ecosystem का एग्जाम्पल जो कि प्राइमरी कंज्यूमर्स में आते हैं और जनरली हर्बीवोर्स होते हैं।